घर में लगा है inverter तो हो जाएं सावधान, आपकी इन पांच गलतियों से हो जाएगा बड़ा धमाका। एसी फटने से भी ज्यादा खतरनाक है inverter का ब्लास्ट। inverter के साथ भूल कर भी ना करें ये पांच गलतियां, लग सकती है तगड़ी आग, भयंकर ब्लास्ट से जा सकती है जान, छोटी सी गलती से होगा बड़ा नुकसान। एक झटके में पूरा घर तबाह कर सकती है inverter की आग। inverter ब्लास्ट होने से एक परिवार में हुई चार सदस्यों की दम घुटने से मौत। दोस्तों, inverter के होने से हर मौसम में बहुत आराम रहता है, लेकिन इसकी अहमियत सबसे ज्यादा गर्मी में पता चलती है। जिन जगहों में बिजली की खूब कटौती होती है, वहां के लिए inverter बहुत ज़रूरी चीज़ हो जाती है। लेकिन जैसे हर इलेक्ट्रॉनिक सामान गर्मी में ओवरहीट होने का शिकार होते हैं, वैसे ही अगर inverter की ठीक से देखभाल ना की जाए तो इसमें भी ओवरहीटिंग होने से आग लगने का खतरा बना रहता है। गर्मी में इलेक्ट्रॉनिक सामान में शॉर्ट सर्किट होना या आग लगना बहुत आम सी बात है। किसी तरह की कोई घटना ना हो, इसीलिए सावधान रहना बहुत ज़रूरी हो जाता है। बताते चलें कि दिल्ली के द्वारका इलाके के एक मकान में मंगलवार तड़के inverter में शॉर्ट सर्किट हुआ। आग लगने से एक ही परिवार के चार सदस्यों की दम घुटने से मौत हो गई। ये मामला काफी दिल दहला देने वाला है। जिसके घर में inverter है उसके मन में तो ये सवाल जरूर होगा कि आखिर आग किन कारणों से लग जाती है और हमें क्या-क्या सावधानियां बरतनी चाहिए। तो इससे पहले कि आज के इस इंटरेस्टिंग वीडियो की शुरुआत करें, आपसे एक छोटी सी रिक्वेस्ट है, फटाफट से वीडियो को शेयर कर दें ताकि ये महत्वपूर्ण जानकारी आपके अपनों तक भी पहुंच सके। और हाँ, वीडियो को लाइक और कमेंट करना बिल्कुल भी ना भूलें। दरअसल आपको बता दें कि एक्सपर्ट कहते हैं कि inverter में चार्जिंग बताने वाली लाइट जब खराब हो जाती है तो लोग उस पर खास ध्यान नहीं देते और इससे बैटरी के ओवर चार्जिंग का खतरा बढ़ जाता है। ओवर चार्जिंग से बैटरी बहुत तेजी से गर्म हो जाती है और शॉर्ट सर्किट हो सकता है। वोल्टेज, अगर घर पर ज़्यादा वोल्टेज है तो inverter के सर्किट शॉर्ट हो सकते हैं, जिससे आग लग सकती है। वायरिंग, अगर inverter की वायरिंग बहुत पुरानी हो गई है या अच्छी क्वालिटी की नहीं है तो इससे भी तार शॉर्ट होने के खतरे बढ़ जाते हैं। बैटरी का पानी, बैटरी में पानी का लेवल जांचने के लिए एक इंडिकेटर होता है, उसे रेगुलर देखते रहें, क्योंकि अगर बैटरी में पानी कम हो गया तो इसकी वजह से लोड बढ़ सकता है और बैटरी भी फट सकती है। सफाई, किसी भी सामान की लाइफ बढ़ाना है तो साफ सफाई रखना बहुत ज़रूरी होता है। मेंटेनेंस ना होने पर inverter के अंदर धूल और गंदगी जम जाती है, जो शॉर्ट सर्किट का कारण बन सकती है। साथ ही ये भी देखें कि जहां पर आपके inverter और बैटरी को रखा गया है वहां पर हवा का सर्कुलेशन होता रहे ताकि बैटरी हीट ना होने पाए।
कभी भी inverter को ऐसी जगह पर ना रखें जहां पर डायरेक्ट धूप आती है। इससे गर्मी में ओवरहीटिंग की समस्या हो सकती है। आपको वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक शेयर ज़रूर करें। अभी के लिए फिलहाल इतना ही।